बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अडर 10,000 तो भाई अगर आपका बजट रेंज लाइक 10,000 है इस प्राज रेंज में आप एक तगड़ा कैमरा लेना जाते हो कैमरा स्मार्टफून लेना जाते हो तो भाई ये वीडियो मैं श्पेशली आपके लिए करूँ ज्यादा समय खराब लेगी तो यह 10,000 के बजट रेंज में आप इतना भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको सुपर एमलेट डिस्प्ले देखने को मिले ठीक है तो आपको IPS LCD देखने को मिलेगी Snapdragon 460 आपको परसाइसर देखने को मिल जाता है जो की 11 nanometer technology के साथ बेस्ट है तो इसका जो परसा कैमरा सच में बहुत ही जाता सही है लेकिन आपको एड मैं आपकसाद सालफी देखने को मिलता है आपको 5000 आपको 10 वार्ड का फास चार्जर देखने को मिल जाता है लेकिन मैंने आपको फिर से बता दिया कि इसका जो बैक कैमरा है वो सच में अच्छा है अगर आपने like day shoot करना है आप normally easily कर सकते हो तो यार अगर आपको selfie अच्छी चाहिए आपके लिए बिल्कुल भी नहीं अच्छा है ये smartphone आपको selfies में इतनी अच्छी नहीं देखने को मि देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को six point five inch IPS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बातों को snapdragon four six zero देखने को मिल जाता है जो की eleven nanometer technology के साथ बेस्टारी की बातों को five thousand ms की बैटरी मिल जाते है प्लस ten वाट का फाचार्ज देखने को मिल जाता है कैमरे की बातों को dual camera मि प्लस two megapixel selfie की बात करूं आपको eight megapixel selfie मिल जाते है storage की बातों को four gb RAM मिल जाते प्लस 64 gb storage price की बातों को nine thousand four hundred के budget range में moto e7 plus देखने को मिल जाएगा तो यहार main specification में आपको बता दिया moto e7 plus के तो यहार अगर आपका budget 10,000 से भी कम है आपके लिए यह smartphone perfect deal हो सकता है जा फिर अगर आपको एक non Chinese smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकते है moto e7 plus आप जा सकते है इस smartphone के और लेकिन अगर आपको Chinese को आपके लिए perfect deal होने वाले है तो आगे बात करते है number two की number two की बात करो number two पर यार मैंने रखा realme narzo 20 को तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाता हो यार 10,000 के price range में सबसे ज़्यादा बिकने वाला सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला smartphone है realme narzo 20 यह दो colors में देखने को मलता है दो नों colors को बहुत ही ज़्यादा सूट करते हैं blue color में मुझे ज़्यादा सही लगता है अगर आप silver color लेना चाते हो आप ले सकते हैं इसका design इसकी look भी इसको बहुत ही ज़्यादा सूट गरता है तो अगर आपको एक slim and stylish smartphone चाहिए आपके लिए भी प्रफेक्ट है अगर आपको तो अगरा प्रसेसर जाएए आपके लिए प्रफेक्ट है अगर आपको gaming करने है मल्टी डास्किं करने है कैमरे के स्मार्टफों चाहिए realme narzo 20 साथ देखने को मलते है प्रसेसर की बात करूं आपको media tech helio g85 देखने को मिल जाता है ठीक है storage की बात करूं आपको 4GB RAM मिल जाती प्लस 64GB storage ये दो वट में देखने को मलता है 64GB storage प्लस 128GB storage जो भी budget में सैट बैठता है जा जितनी भी storage आप लेना जाते हो आप उसके according देख सकत बैटरी की बातों को 6000mm की बैटरी मिल जाती प्लस 18W fast charger तो 6000mm की बैटरी मतलोग आपका एक दिन तो नॉमली निकाल देगी जैसे भी यूज़ करना जाते हो जैसे भी यूज़ करना आप कर सकते आपका एक दिन तो नॉमली निकल जाएगा camera की बात करूं आपको 48MP camera मिल जात किया विकर स्पैसिफिकेशन के कॉर्डिंग देखा जाए पूरा लोडेड मिल जाता अगर आप 10,000 पे कर देते हो आपके पैसे खराब नहीं होने वाले आप लॉंग टाइम पीडे स्मार्टफून को रख सकते हो एड़ फून का जो डिजाइन है जा कलर है जा बैंटरी य पहले बढ़ि Systems को बता देना चाता हूं आपको मेडे ज़समार्टफून देखने को मिल जाते है तो बहूर अगर आप इसकी और जाना चाते हो आप जा सकते हो यह दो कलर सक बहुत जुडास बहुत ही जादा सूट करते हैं मैं बात कर था में मुझे ज़दा स़ी लगा भी अगर आप लेना चाहतों वाइट कलर में देख लेना आपको भी पसंद आने वाला है उसके बाद मैं आपको बदा देना चाहता हूँ कि आपको दो साल का software अपग्रेड भी इसमें देखने को मिल जाता है जो कि इस phone की खास है देखने को मिल जाता है जो की 12 nanometer technology के साथ बेस आपको IPS LCD मिल जाएगी दो वेड में देखने को मिलता है कौर camera setup देखने को मिल जाता है ज्यादा deeply में आपको बदा देता हूँ CD बात कर लेता है मिन स्पेसिफिकेशन की तो display की बात करूँ आपको 6.67 inch IPS LCD देखने को मिल जाता है अप प्रोसेसर की बातों को Helio G85 देखने को मिल जाता है storage की बात करूँ आपको 4 and 6 GB वेड के साथ देखने को मिल जाता है जो भी आप लेना जाते हो आप ले सकते हो battery की बात करूँ आपको 5.7 inch की बैंटरी मिल जाती है ठारा वाड का फार चार्जर प्लस रिवर्स चार्जिंग भी स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करूँ आपको core camera setup देखने को मिल जाता है 48 में अपक्सल प्लस 5 में अपक्सल प्लस 2 मेपक्सल प्लस 2 मेपक्सल सेल्फी की बात करूँ आपको 16 मेपक्सल सेल्फी देखने को मिल जाती है तो यार मेल स्पेस्फिकेशन में आपको बता दिया macro max in note 1 के प्लस में आपको बता दिने चाहता हूँ अपने main topic था जो camera के recording तो camera के recording देखा जाए macro max in note 1 जो है वह बहुत ही ज्यादा सही है यार मेगा पिक्सल से कोई भी मतलब फर्क बगारा नहीं पड़ता सैंसर से ज्यादा फ़र्क पड़ता है जो इसकी camera quality आती है जहां detailing देता है photos की वह बहुत ही ज्यादा सही अगर आप photos गरा देखने चाहते हो आप Google कर सकते हो आपको पता चल जेगा तो यार अगर मेरा budget 10,000 होता ना तो मैं दो smartphone की और ही जाता है जहां मैं जाता है realme narzo 20 के और जहां फिर मैं जाता तो यार मैं moto की और तो बिल्कुल भी नहीं जाता है यार मुझे उसका design कर लोकवगार इतना अच्छा नहीं लगा जो की सच्छा ठीक है price range में इसलिए रखा बिक़स आपको 48 में अपक्सल के साथ उसका camera मिल जाता है back camera सच में बहुत ज्यादा तगड़ा moto का ठीक है आपक्स में देखने को मिल जागा उसको चाहँ आपको लें मिल दे नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियों साथ तेंक यू है याद झाल याद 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 झाल झाल